नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजीत और आप देखना शुरू कर चुके हैं देश के संविदा कर्मियों का लोकप्रिय network news 444 news network. यदि आप संविदा पर काम करते हैं, आउटसोर्स के कर्मी हैं, अवर्गीकृत कर्मी हैं, दैनिक कर्मी हैं और खासकर संविदा नियोजित कर्मी हैं, तो आज का दिन आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज समान प्रशासन विभाग बिहार सरकार के द्वारा एक अत्यंत ही महत्वपूर्ण पत्र संविदा पर नियोजित कर्मियों को लेकर जारी किया गया है, जिसका जो है कि दूरगामी परिणाम निकलेगा। और यह जो असमंजस की स्थिति उत्पन्न हो गई थी कि कुछ लोग कहने लगे थे और उनकी बातों को जो है कि हम भी आत्मसात करने लगे थे और ऐसा जो है कि भ्रम उत्पन्न हो गया था कि संविदा नियोजित कर्मियों का वेतन वृद्धि अब नहीं होगा और जो जिनका वेतन वृद्धि होना था वह चुनाव के पूर्व हो गया, अब नहीं होगा। यह जो पूरा ठेठ और जो है कि अविवेकपूर्ण और जो है कि तथ्यहीन और निराधार बात है। संविदा पर नियोजित कर्मियों का वेतन वृद्धि जारी रहेगा और यह शत प्रतिशत कर्मियों के वेतन वृद्धि होने तक जारी रहेगा। और इसको लेकर जो है कि समान प्रशासन विभाग ने पत्र जारी कर दिया है। पत्र की प्रति जो है कि हमारे हाथों में, वैसे जो है कि कंप्यूटर के स्क्रीन पर पत्र है और आप जो है कि स्वयं हम आपको बताते हैं कि पत्र में क्या है। पत्र का शीर्षक है संविदा पर नियोजित कर्मी और जो है कि बिहार समान प्रशासन विभाग ने पत्र जारी किया है। प्रेषक है सतीश कुमार तिवारी, जो कि कह रहे हैं कि जितने भी samvidakarmi, आउटसोर्स कर्मी, दैनिक कर्मी हैं, उनका वेतन जो है कि तीस हजार रुपये से अधिक और कम से कम तीस हजार रुपये किया जाए। और इसमें जो है कि तमाम तरह के कर्मियों को शामिल किया गया है और उनका कहना है कि यह वेतन वृद्धि तथावत जारी रहेगा जब तक कि तमाम कर्मियों का वेतन वृद्धि कर नहीं दिया जाता है। पत्र की प्रति हम स्क्रीन पर शेयर करेंगे, साथ ही आपको बताएंगे कि आप यह पत्र कहाँ देख सकते हैं, तो वीडियो में बने रहिए। यह पत्र गया है सभी विभागीय प्रधान सचिव सचिव को। पटना दिनांक 12/3/2024 यानी कि 12 तारीख को पत्र जारी हुआ है, ज़्यादा पुराना पत्र भी नहीं है। विभागीय प्रोन्नति समिति तथा बिहार सरकार के तमाम विभागों के अंतर्गत लोक उपक्रमों में नियुक्त, अब जान लीजिए कि किनके किनके बारे में है। प्रोन्नति हेतु गठित उच्च स्तरीय समिति, चयन समिति, संविदा पर नियोजित कर्मियों को देय पारिश्रमिक के निर्धारण हेतु, यानी कि संविदा कर्मियों को जो पारिश्रमिक दिया जाता है, यानी कि जो मानदेय दिया जाता है, उसका नए सिरे से निर्धारण यानी कि बढ़ोतरी करने हेतु गठित जो समिति है तथा अन्यान्य समिति, उसके अलावे भी समिति बिहार सरकार ने बनाया है। विभिन्न विभागों अंतर्गत राज्य अधीन सेवाओं में सेवा संवर्ग ग्रेड में अस्थायी व्यवस्था के अंतर्गत जो अस्थायी कर्मी हैं और जो है कि कर्मियों के उच्चतर पदों पर कार्यकारी प्रभार के तहत वेतन आदि के निर्धारण देने सहित नियमित विचार करने के लिए गठित स्क्रीनिंग समिति के बैठक में भाग लेने के लिए समान प्रशासन विभाग के प्रतिनिधि के रूप में पदाधिकारियों का मनोनयन।
यानी कि पहले से जो पदाधिकारी मनोनीत थे, अब जो लोग कह रहे थे कि वेतन वृद्धि अब नहीं होगा, उनका बात तो यहाँ जो है कि गलत साबित हो गया। क्योंकि यदि वेतन वृद्धि नहीं होने वाला होता तो नए सिरे से फिर कमेटी में भाग लेने के लिए, बैठक में भाग लेने के लिए पदाधिकारी क्यों मनोनीत होते? और यहाँ जो है कि कहा जा रहा है और लगातार कह रहा है सामान्य प्रशासन विभाग कि अस्थायी कर्मी, अवर्गीकृत कर्मी, संविदा कर्मी और इन लोगों के वेतन को नए सिरे से निर्धारित करने हेतु गठित जो समिति है और उसके अलावे जो समिति है उसमें भाग लेने हेतु अपने प्रतिनिधियों का मनोनयन वे लोग कर रहे हैं। और जो है कि प्रसंग में तमाम पत्र जितना जो है कि शुरू से आज तक जारी किया गया है उसका जो है कि प्रसंग में दिनांक और जो है कि पत्रांक दिया गया है जो कि दर्जन भर से ज़्यादा है। और बताया जा रहा है कि इन सबके आलोक में महाशय उपयुक्त निर्देशानुसार उपयुक्त विषय के संबंध में कहना है कि प्रसंगाधीन पत्र के तहत विभागीय प्रोन्नति समिति तथा बिहार सरकार के विभिन्न विभागों के अंतर्गत नियुक्त उपक्रमों में प्रोन्नति हेतु गठित उच्च स्तरीय चयन समिति, संविदा पर नियोजित कर्मी, अस्थायी कर्मी और वर्गीकृत कर्मी के मानदेय निर्धारण हेतु गठित समितियों में भाग लेने हेतु समान प्रशासन विभाग के प्रतिनिधियों का नए सिरे से मनोनयन। वर्तमान में कतिपय पदाधिकारी का स्थानांतरण हो जाने के फलस्वरूप उक्त मनोनयन प्रभावित हो गया है। अतः पूर्व में एतद द्वारा संबंधित प्रसंगाधीन आदेश को संशोधित करते हुए पदाधिकारियों का मनोनयन निम्न रूपेण किया जाता है। और इसमें पदाधिकारियों की सूची है, उनका पद नाम है, मोबाइल नंबर है, पोस्ट है, विभाग है और दर्जन भर विभाग, चौवालीस विभाग है, कुल चौवालीस विभाग है। और चौवालीस विभागों के लिए जो है कि पदाधिकारी का मनोनयन कर दिया गया है। तो आप जान लीजिए कि यदि जब समान पर सब सारे अधिकारियों का नाम पढ़ेंगे तो जो है कि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, दस मिनट से पंद्रह मिनट का वीडियो बन जाएगा। जबकि जो है कि हम आपको बता दें कि यह पत्र जो है कि समान प्रशासन विभाग जो जीएडी का वेबसाइट है उसमें जो है कि बारह तीन दो हज़ार तीन में जो है कि और विभागीय प्रोन्नति समिति सहित अन्य प्रकार की समितियां जो गठित है उनमें भाग लेने के लिए पदाधिकारियों का मनोनयन करके समान प्रशासन विभाग ने एक बार फिर स्थिति स्पष्ट कर दी है कि चाहे जो भी हो, संविदा पर नियोजित कर्मी, आउटसोर्स कर्मी और वर्गीकृत कर्मियों का जो है कि वेतन बढ़ेगा और निश्चित तौर पर बढ़ेगा। आपको एक बार जो है कि हम विभागों का नाम बता देना चाहते हैं। आप लोग जो है कि क्या कीजिए, इस पत्र को डाउनलोड करना हो तो जीएडी के वेबसाइट पर चले जाइए और वहां से जो है कि बारह तीन दो हज़ार चौबीस की तिथि है, उस तिथि में जाकर पत्र को डाउनलोड कीजिए और पढ़ लीजिए और जो है कि आपको जानकारी स्वयं प्राप्त हो जाएगा कि किस प्रकार समान प्रशासन विभाग सक्रिय है, जो कि लगातार samvidakarmi, आउटसोर्स कर्मी, दैनिक कर्मी के वेतन वृद्धि के लिए कि पत्र जारी कर रहा है। और इस पत्र के जारी होने के साथ ही जो है कि स्थिति स्पष्ट हो गई है भ्रम दूर हो गया है और तमाम तरह के कर्मियों का वेतन वृद्धि निश्चित तौर पर होगा। और इसके लिए जो है कि चौवालीस विभागों का नाम लेना मेरे लिए संभव नहीं है, आपको पत्र ही डाउनलोड करना होगा, क्योंकि इतना ज़्यादा नाम कौन पढ़ेगा। चौवालीस विभाग हैं जिसमें जो है कि तमाम अधिकारियों का मनोनयन हुआ है और ये सारे लोग जो है कि मिलकर बैठक होगी और उस बैठक में भाग लेंगे और भाग लेकर जो है कि तमाम कर्मियों का बारी बारी एक एक क्रमानुसार एक एक क्रम में वेतन वृद्धि करवाने का काम करेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय।